और एक है royal भी और simple भी दोनों के balance के understanding में फरक है साधना और साधन का balance तो उसमें साधना साधनों के बीच में साधन यूज करते हुए साधना की व्रत्ति अर्थत तपस्वी की व्रत्ति त्याग की व्रत्ति और royal भी और simple भी तो royal और simple बावा ने बहुत अच्छी बात कही वैसे तो ये है वर्दान है लेकिन जो भी हम करे हम कहते हैं न बेस्ट साधन यूज करेंगे मतलब पिशेशकर सेवा के लिए लेकिन उसमें simplicity भी हो royalty भी हो और simplicity भी हो तो इसलिए बावा ने बहुत अच्छी बात है सोचना इसका क्या connection होगा royal, simple, sadhna, sadh बाप की याद में रहे सदा हर्शित रहन रहो याद में रहने वाले बहुत रमनीक और मीठी होंगे देखो, ये है याद याद में रहने वाले रमनीक और मीठी होंगे dry नहीं होंगे, मुझे किसी से बात नहीं करना है किनारा नहीं करेंगे लेकिन रमनीक और मीठी होंगे खुशी में रहे, सर्विस करेंगे ये याद में रहने वालों की निशानी अच्छा, प्रश्न है ज्यान की मस्ती के सारसाथ कौन सी चेकिंग करना बहुत ज़रूरी है ज्यान की मस्ती के सारसाथ कौन सी चेकिंग करना बहुत ज़रूरी है दे अभान कितना आता है ये भी ठीक है और पाँच बाते हैं नीचे बाते ग्यान का भी मान ना आए और ग्यान की मस्ति के साथ साथ चेकिंग कौन सी चेकिंग करना मस्ति भी हो मन कई भटकता तो नहीं मन कई जाता नहीं दूसरी जगे चलो फाइंड आट करो मुरली से एक आया है सिर्फ आत्मिक स्मृति देही अभी मानी एक राइट है गीत है जले न क्यों परवाना क्या है आगे ओम शांति दीदी जले न क्यों परवाना जले न क्यों परवाना समा दिखाकर हुसन के जल्वे समा दिखाकर हुसन के जल्वे बना दे जब दीवाना जले न क्यों परवाना दिल की लगी का नाम है उल्फत, और उल्फत का है ये मतलब, चुपके चुपके धीरे धीरे, हसस के जल जाना, जले ना क्यों परवाना, जलना है तो फिर जल जाए, हुसन के सांचे में ढ़ल जाए, इस्क में दोनों एक है अब तो, जीना या मर जाना, जले ना क्यों परवाना, जले ना क्यों परवाना, मीनिंग बहुत गहरी है इसकी ऐसे जलना है चुप चुप के और पता भी न चले अच्छा मीठे मीठे बच्चों ने गीत की लाइन सुनी सभी ने सुनी अव्यक्त फरिष्टे ओनलाइन मतलब अव्यक्त सुनी सभी ने जबकि बाप इतना जलवा दिखाते है तुम इतने हसीन बन जाते हो तो क्यों न ऐसे बाप का बन जाना चाहिए जो बाप शाम से सुन्दर बनाते है बच्चे समझते है हम सावरे से गुरे बनते है एक की बात नहीं है वो लोग सी कृष्ण को शाम सुन्दर कह देते है चित्र भी ऐसा बनाते है कोई सुन्दर तो कोई शाम मनुष्य समझते नहीं कि यह हो कैसे सकता है सत्यू का प्रिंस सी कृष्ण सावरा हो न सके सी कृष्ण के लिए तो सब कहते है किसी कृष्ण का ऐसा बच्चा मिले, पती मिले, फिर वो शाम कैसे हो सकता है? कभी सोचा ही नहीं, कलर के लिए कभी opposition ही नहीं करी हमने, ऐसा क्यों कलर दिखाया? तो बाबा कहते है, कुछ भी समझते नहीं, जो दिखाते सर पर डान्स किया, ऐसी बात तो हो न सके, शास्त्रों में ऐसी ऐसी बाते सुनकर कह देते हैं वास्तों में ऐसे कोई बाते है नहीं जिसे चित्रों में दिखाते शेशना की शहया पर नारायन बैठा है अच्छा ऐसी बाते है नहीं मतलब लिटरली नहीं है देकिन इसके उपर सर्प पर डांस किया इसका मीनिंग मालूम है ना क्लियर विकारों के उपर डांस किया इतना विकारों पर जीत सर्प मतलब विकार तो और शेशनाग में सोय शहया पर नारायन बैठा है शेशनाग शेशनाग मालूम है ना कहते सबसे हाइस्ट नाग उसको इंगलिश में क्या बोलते है शेशनाग पता ने शेशनाग मतलब ये शास्त्रों में ये नाम है शेशनाग कहते है शेशनाग पर ये धरती टिकी हुई है और ये जो अर्थक्वेक होता है तो वो नाग ऐसे सहीलाता है शेशनाग में अजिगर क्या है अजिगर जाप नाग अलग है, अजगर तो अलग है, नाग है, शेश नाग मतलब आइस्ट है, वो अजगर अलग है, अजगर बोले तो सर्पेंट है, सर्पेंट है, और ये स्नेक्स है, तो ये शेश नाग पर सोय हुए है, क्यों दिखाया, यादगार, संगम युक की रियालिटी, आराम सेव, मतलब उसके उपर, तो विकार के उपर, विकार आपको कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहे, उसी विकार के साथ रह रहे हूँ, विकारों के साथ रह रहे हो, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहे हैं, और आप रिलाक्स्ट, ये जो यादगार है, उसको फिर बोला, शेश नाग के उपर, तो मतलब सब के जो भी व्यवार है, ग्रहस्ती है, उसके बीच में रहकर, फिर भी रिलाक्स्ट, विकारों के बीच में न, हाँ, और वो सेवाधार, ये भी अच्छा है, शेश नाग को हमेशा ऐसे बताया है, शेश नाग की चत्र चाया थी, तो विकारी चाया, तो ऐसी बात हो न सके, इतने सैकडों मूख होते हैं क्या, शेश नाग, मतलब इसके सैकडों, नाग है, और उसके बहुत मूख है, इस कैसे कैसे चित्र बैट बनाए है, बाप समझाते, इन में कुछ भी रखा नहीं है, ये सब भक्ति मार के चित्र है, प्रन्तु ये भी ड्रामा में नूद है, इसलिए सोते होई का पूजीशन बताया, बैठे भी तो हो सकते ना, बाकी सब चुए पर बैठे होई थे, शेर प पताया, हाँ, मतलब लेटा हुआ, केतन आराम से लेटे होए हो आपको कुछ पता ही नहीं, कुछ लखा है, किया नहीं चलता, हाँ, थे भी ये, पूरा एक्यूरट है ना, जिनके ओपर विकारों की, विकार, के विजय है, विकार के बीच में रह रहा है, विकार ही उनके लिए एक, मतलब वो परिस्तिती उसके लिए एक अच्छा reason बन जाता है, जिसको कहता है na blessing and disguise, वो परिस्तिती जो wrong है, लेकिन उसके लिए बहुत एक अच्छा spirituality में आगे बढ़ने का एक reason बन गया, और फिर धन आप के साथ, खितना खर्च करते हैं, तो ये सब आगे जब ये सब देखते थे तो इतना wonder नहीं खाते थे, अब जब बाप ने समझाया तो बुद्धी में आता है, कि बरोबर ये सब भक्ति मार के बाते, भक्ति में जो कुछ होता है, वो फिर भी जरूर होगा, सिवाए तुमा में जो पहले से नूंद है, वही होता रहता है, अधर्मों का विनाश एक धर्म के स्थापना होती है, इसमें बड़ा कल्यान है, अभी तुम्हें प्रार्तनादी कुछ नहीं करते हो, वो सब करते हैं, भगवान से फल लेने के लिए, फल है जीवन मुक्ति, तो ये सब समझ जाता है, यहां है प्रजा का प्रजापर राज्य, गीता में है, भारतवासी कौरव, पांडव क्या करत भए, बरोबर यादू ने मुसल निकाले, अपने कुल का विनाश किया, ये सब आपस में दुश्मन है, तुम न्यूजादी सुनते ही नहीं हो, जो सुनते हैं, वो अ अंदर खिट-पिट बहुत है, है तो सब क्रिस्चिन, परन्तु अंदर खिट-पिट बहुत है, घर बैटी एक-दो को उड़ा देंगे, तुम राज्योग सीख रहे हो, कई जो नहीं होते हैं, वो करते हैं कि, देखो पहले जितने वार होते थे थे न, आजकल इतने नहीं ह है, मतलब पहले तो हर जगार राजाओ के बीच में, always physical war चलते ही रहते हैं, तो आजकल नहीं है, मतलब आजकल trend अच्छा है, क्या कहेंगे, हमने का hot war नहीं है cold war, तो और ही खराब है, दो सगय भायो के बीच में, बेहनों के बीच में, दो siblings पे बीच में, बहुत बटा प्र तो बाबा केते दिन प्रति दिन अंदर खेट बहुत है घर बैटे एक दो कोड़ा देंगे तुम राज्योग सीख रहे हो तो राजाई करने के लिए पुरानी दुनिया की सफाई जरूर चाहिए फिर नई दुनिया में सब कुछ नया होगा पाच तत्व भी वहां सतो प्रद तत्व इतने अपने मरियादा में चलते हैं उनकी ताकत नहीं क्यों सब तत्व मतलब वो तो खैर जबर्दस्ती वाला बताया है लिकिन वो जो राम दरबार में बताते हैं ना वायू देवता अगनी देवता कैसे हाथ जोड़े उसको बाबा कई बार मुर्ली में कहते हैं क प्रक्रती आपके मालिक के लिए वेट करेगी कि मालिक मुझे आग्या करे तो मैं उनके सेवा में काम आऊं तो कौन सी आत्मा यह है वो जो अभी प्रक्रती जीत बनी हुई है प्रक्रती के कारण हमारे discipline चेंज नहीं हो यह प्रक्रती जीत है तो पाच तत्व भी तो बाब दान होंगे समुद्र की ताकेती नहीं जो उचल कर नुकसान कर दे अभी तो पाच तत्व कितना नुकसान करते हैं वहाँ सारी प्रक्रती दासी बुचाएगी ठीक है ना सभी है प्रक्रती जीत देखो अगर अमरत वेला कर रहे है चाहे कुछ भी हो season हो no reason तो प्रक्रती द प्रक्रती दासी सेंटर पर आ रहे है कितनी भी ठंडी हो तो प्रक्रती दासी इसी को कहेंगे ना प्रक्रती दासी का मतलब प्रक्रती का अभी कल यूग में इस मतलब संगम यूग में प्रक्रती का impact मुझे नहीं कुछ कर रहा है प्रक्रती तो जो है वो है तो वहाँ सारी प्रकृति दासी हो जाएगी इसलिए दुख की कोई बाती नहीं है यह भी बना-बनाया ड्रामा का खेल है स्वर्ख कहां जाता है सत्युक को क्रिश्चिन लोग भी कहते पहले-पहले heaven था भारत अविनाशी खंड था सिर्फ उनों को पता ही नहीं को लिबरेट करने वाला बाप भारत में आता है शिवजयनती भी मनाते है तो भी समझ नहीं सकते अभी तुम समझाते हो कि भारत में शिवजयनती मनाई जाती है जरू शिवाबा ने भारत में आकर heaven बनाया अब फिर बना रहे है तो प्रजा जो प्रजा बनने वाले होंगे क्या होगा जो प्रजा बनने वाले होंगे उनकी बुद्धी में कुछ बैठे गाई नहीं तो समझ लो उतना ही स्टेटस है उनका और जो राजधानी वाले होंगे वह समझेंगे बरोबरम शुबाबा के बच्चे है प्रजापिता ब्रह्मा भी है जल्दी से अगर अपने बच्पन के दिन सोचे तो इदम जल्दी से क्लिक कब हुआ सेकेंड चैप्टर परमात्मा का निश्चे हुआ कि हाँ हम परमात्मा के बच्चे है ऐसे कितनी आत्मा है उसी टाइम मच wonderful तो सारे आदी सनातन वो सत्यू के आत्मा ही थी अव्यक्त फरिष्टे कितने हैं ऐसे ओनलाइन अव्यक्त फरिष्टे तुरंद टाच हो गया सेकेंड चैप्टर में अच्छे, wonderful तो सारे ऐसे ही बैठे है सत्यू के आदी वाले बाबा कहते है जो राजधानी वाले होंगे वो समझेंगे बरोबरम शिवाबा के बच्चे प्रजापिता ब्रह्मा भी है लिब्रेटर ज्यान का सागर खुद बाबा है ब्रह्मा को नहीं कहेंगे ब्रह्मा भी उनसे लिब्रेट होता है डिबरेट सब को एक बाप ही करते हैं क्योंकि सब तमोप्रधान है ऐसे अंदर में विचार सागर मंतन चलना चाहिए हम ऐसी मुरली चलाए जो मनुष्य जट समझ जाए बचे नमरवार तो है यह है यह है नौलेज इनकी रोज स्टड़ी करनी चाहिए डर के मारे पढ़ाई न पढ़ना यह तो ठीक नहीं है न फिर कहेंगे देखो डर के मारे पढ़ाई ने पढ़ना इसके बाद कर रहे है बाबा बांदे लियों के नहीं उसके कारण भई ऐसा है इसलिए नहीं कर सक रहे है यह यह भी हां मतलब फिर वो युकती सोचेंगे इसे हमने बताया ना कित पर मुर्ली में इस नहीं करते थे ऐसे है लिखा बेन बहुत कुछ परिस्थिति आती है लेकिन बाबा केते पढ़ाई क्यों पढ़ाई से ही तो स्ट्रेंथ मिलती है तो वो स्ट्रेंथ को ही छोड़ देंगे अरे वो क्या कहेंगे मतलब हम मैं ऐसी कई ऐसी आत्माई है हम यही उनको ट्राइ करते है कि शक्ति देने की बार-बार आप संकल्प करोगे ना अरे वो ऐसे कहेंगे अरे वो ऐसे के देंगे, मैं ऐसे करूँगा, अरे वो ऐसे, मतलब मैं उनको उस संकल्प को बार-बार, मतलब उनको दे रही हो, आप बोलो ऐसे, वो ऐसे कहेंगे, वो ऐसे कहेंगे, ये सोचो ना, ये संकल्प, वो ऐसे कहेंगे, वो मेरे लिए इस तरह के शक्ति वाले शब अब्द कहेंगे, वो मुझे ऐसे बोल देंगे, वो मुझे ऐसे टोक देंगे, बाबा इसलिए कहते हैं, डर के मारे पढ़ाई न पढ़ना, यह नहीं हो, तो यह है knowledge, यह ठीक नहीं है, फिर कहेंगे, अगर जो डर के मारे, फिर कहेंगे, बोलो, करमबंधन है, बाबा मतलब, इस आत्मा का करम बंदन बहुत स्ट्रॉंग है तो वो उसका परहावी हो गया देखो ऐसे है यहां कि ऐसे थे बोलने वाले बोलते थे लेकिन हम निर्वय थे है ना सभी है उस परिस्ते देजु गुजरे बोलते है हाँ यह कारण था तो बाबा कहते थे देखो आज का अवेक्तिशारा बहुत अच्छा है भी कैसे इस पर विजय पानी है बाबा कहते देखो शुरू में कितने छूट कर गए लोग क्या कहेंगे यह क्या कहेंगे फिर फिर कही चले भी गए सिंद में बहुत बच्ची आई फिर हंगामे के कारण कितने दुश्मन वन पड़े पहलो उनों को ग्यान बहुत अच्छा लगता था ऐसी आत्माई समस्थे ते इनको डॉट भगवान की देन मिली है ग्यान अब भी ऐसे समस्थे की कोई शक्ती है यह नहीँ समस्थे की परमात्मा की प्रवेश्ता है आजकल रिद्धि-सिद्धी की ताकत तो बहतों में है गीता उठा कर सुनाते रहते है बाप केते है यह सब भग्ति मार्ग की पुस्तके है ग्यान का सागर तो मैं हूँ मुझे भक्ति मार्ग में सब याद करते हैं ड्रामा प्लैन अनुसार ये भी ड्रामा में नूद है सक्षातकार भी होते हैं भक्ति मार्ग वालों को भी राजी करते हैं ज्यान नहीं उठाते तो उनके लिए भक्ति भी अच्छी है अगर ज्यान नहीं और भक्ती भी नहीं तो प्रॉब्लम है चलो अगर ज्यान नहीं पर भक्ती तो करते रहो भक्ती भी अच्छी है फिर भी मनुशे सुदरते तो है ना डर तो रहता है ना पाप हो जाएगा ये हो जाएगा श्राप मिलेगा कुछ तो डर रहता है न चोरी आदी नहीं करेंगे भगवान का भजन करने वालों के लिए कभी भी उल्टी बाद भी नहीं करेंगे फिर भी भगत है आजकल तो भल भगत है फिर भी बहुत देवाला मार देते है ऐसे नहीं कि शिबाबा का बच्चा बना तो देवाला नहीं मारेंगे पास्ट का करम है तो देवाला मारते है ज्यान में आने से भी देवाला मार देते है इसमें ज्यान का कोई तालुक तैलुक नहीं है मतलब ऐसे काम करते है कोई ज्यान से तैलुक नहीं है मतलब हाँ फाइनेंशेल अफकोस ये बीच में चला था लक्स इंडिया का और चेन बनाओ और पैसे डालते जाओ तो कईयों ने ऐसे डाला और वो भाई जो जिसने शुरू किया तो उसने भी मतलब चार करोड रुपे ऐसे ब्राह्मनों से लेके बाबा ने कितना कहा कि बच्चे कोई से भी लेन दिन मत करो तो फिर भी किया कितनों ने पूरे ब्राह्मन परिवार में फिर वो चार करोड लेके भाग गया भागा और गाओं में जाके बिजनेस किया और वो उस पार्टनर सारा उसका डूबो दिया करम बंदन यहां का है वो जो भी था लक्स इंडिया कुछ था ना उसका ब्राह्मन बाबा की मुर्लिया जो अच्छे से समझ लेते ना एक्चुली उनके लिए बाद में कभी नुक्सान होता नहीं अगर वो बाबान ने कहां बच्चे कभी किसी से लें दिन मत करो अज्यानियों से भी नहीं तो ब्राह्मनों से भी नहीं ब्राह्मन से भी नहीं एल्प करो कि यह नॉन्रिफंडेबल ठीक है मैं नहीं कर दिया ठीकिन लें दिन नहीं करो यह सोचके कि वो मुझे वापस पैसे देगा वो नहीं करो नहीं मतलब देने के बाद हमारी व्रत्ती चेंज हो जाए सारा समय वो भाई सामने आए क्लास में तो मुझे उसी को देखती रोगी ये तो देने रहा है ये तो देने रहा है बोल भी नहीं सकते वो नहीं करो तो बाबा कहते है ऐसे नहीं कि शिव बाबा का बच्चा बना तो देवाला नहीं मारेंगे पास्ट का करम है तो देवाला मारते हैं और हमारा भी उनके साथ कुछ होगा जो वहां से छोड़ कर यहां आकर फस गए इतनी मुरलिया चल रही है फिर भी फस गए और फिर बाद में कहते हैं कि देखो यह तो रेगुलर क्लास करता है इसने मुझे लिया यह बहुत सेवाधारी है बई जब दे रहे है तब पूछा था बेहनों को पूछा था क्या जब पूछा ही नहीं तो फिर बाद में कुछ होता है तो फिर क्या कर सकते हैं यह तो हम बहुत lawfully and strongly कहते हैं कभी भी center पर आते हैं किसी से लें दिन मत करो, फिर भी फस्ते, हाँ, करना ही नहीं है, help करो, अगर आपको लगता है कि ठीक है मुझे help करना है, करो help, फिर ठीक है, उसमें भी आप बताओ, मैंने उसका भी example दिया है कि help भी किया, लेकिन वो भी फस्ते है, क्योंकि help करने के बाद सोचते हैं कि फिर यह आत्मा थोड़ा बहुत इस तरह, कुछ न कुछ, न मेरा, मतलब, हाँ, थोड़ा favor में रहेगी, किसी ने किसी वे से, तो वो भी फस्ते हैं, तो बाबा कहते हैं, पास्ट का करम हैं तो देवाला मारते है इसमें ग्यान का कोई तेलुक नहीं है, तुम बच्चे अब service पर लगे हुए, समझते हो, श्रीमत पर service में लगने से फल पाएंगे, हमको सब कुछ वहाँ transfer करना है, back baggage सब कुछ transfer कर देना है, कल के मुरले थी, सफल करो, तो सफलता मिलेगी, बाबा को शुरु में बहुत आया था, वहां से जब निकला, तो गीद बनाया, अल्व को मिला, अल्व को मिले बाद्शाई, कब बाबा ने बोला, ये, जब वो पार्टनर से बाबा, ये था, settlement भी किया, और फिर वहां लिखा, अपने युगल को घर में, अल्फ को मिला अल्ला, बे को मिली बादशाई, सी कृष्ण का चेत्रभुज का साक्षात कारुआ, समझा द्वारिका का बादशा बनूंगा, अल्फ को मिला अल्ला, मतलब मुझे अल्ला मिला और बादशाई मिली, उसको बादशाई मिली, उसको मिला मुझे मिल गया अल्ला, तो उसको उसने पैसे ज़्यादा लिये ना, बाबा को सोना चांदी दे दिया, वो डाइमंड दिया, तो सी कृष्ण का चतुरुज़, वैसे इसका दादिया दो मीनिंग भी बताती है, मतलब कई दादियों ने, कि पहले तो मुझे अल्ला मिला, सेकंड, बे मतलब नंबर बाच्शाई मिली, ये मीनिंग भी बताते हैं, लेकिन ये बड़े गीतवें जिन लोग ये मीनिंग बताते हैं, सी कृष्ण का चतुरुज़ का साक्षात कार हुआ, समझा द्वारिका का बाच्शा बनूंगा, ऐसे नशा चड़ता था, अब ये विनाशी पैसा क्या तो तुम बच्चों को भी खुशी होनी चाहिए, हमको बाबा स्वर की बाच्शाई देते हैं, परन्तु बच्चे इतना पुर्शारती नहीं करते, चलते चलते गिर पड़ते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे, बाबा को निमंतरन देने वाले, कभी बाबा को यादी नही आपकी याद में मसते रहते हैं इस सेंटर पर आ रहे तब पता चलेगा ना मुली सुन रहे तब पता चलेगा जिन्डा है तब खुश है बहुत है जो कभी यादी नहीं करते वियाद की यात्रा से खुशी जोड से चड़ेगे लगता है बहुत अच्छा वातावरन इतना पावफुल योग लगता है ज्यान कितना भी मस्त रहते परंतु दे विमान कितना है दे ये विमानी पना कहा है ग्यान तो बड़ा इजी है योग में माया विग्न डालती है ग्रेस्त विवार में भी अनासक्त हो रहना है ऐसा नहीं हो जो माया अंगूरी लगा दे माया काटती ऐसी है जैसे चुवा कल नहीं था न चुवा कल भी तो था चुवा कल नहीं था कल शेर और बिल्ली था है परसो था चुवा भी था आ चुवा भी था जुवा बिल्ली बक्री शेर चाल है तो यही टेस्ट करना था हाँ चुवा ऐसा काटता है जो भल भल खून निकल आए पर पता ही न पड़े पता नहीं चलता है कोई का अनुभव नहीं है ना बच्चो को पता ही नहीं पड़ता कि देविमान आने से कितना नुकसान होता है तो चुवा देविमान कर निशानी है बिली तो देविमान की निशानी है चुवा किसकी निशानी है चुवा काटता है चुवा मुझे लोब की निशानी जादा हो, खाना जहां दीखेगा न, वहीं तो वो फस्ता है, मैं ऐसा विचार है, फिर भी सोचो, तो बाबा केते माया काटती ऐसे है जैसे चुआ, बच्चो को पता ही नहीं पड़ता कि देविमान आने से कितना नुकसान होता है, उचपत पाई नहीं सकेंगे, बाप से पूरा वर्सा लेना चाहिए, मम्मा बाबा मुआफिक हम भी तकतनशीन बने, बाप है दिल लेने वाल दिलवाडा मंदिर में भी पूरा यादगार है, अंदर हाती ओपर महारती बैठे, तुमारे में भी महारती गोडे जवार प्यादे हैं, हर एक को अपने अपनी नब्स देखनी है, बाबा क्यों देखे, तुम अपने को देखो, हम बाबा को याद करते और बाबा मिसल करते हैं, हमारा बाबा के साथ योग है, रात को जाकर बाबा को याद करते हैं, दूसरा कॉस्चन, पहले हमारा बाबा के साथ योग है, रात को जाकर बाबा को याद करते हैं, मतब दो बजे, ढ़ाई बजे उटना, हम बहुतों की सर्विस करते हैं, जड़ कॉस्चन, हड़ी जिगरी कितना याद करते हड़ी याद नस नस में बाबा एक बाप दूसरा न कोई बस वो है बाप तो कितना याद करते जिगरी याद कोई समझते हम निरंतर याद करते यह हाँ वो भी नहीं यह हो नहीं सकता क्योंकि याद के जो तीन इफेक्ट बताए ना आज स्टार्टिंग में रम्नीक, मीठ्या और सेवा अच्छी करें तीन तो कई समझते हम बाबा की बच्चे बन गए बस परंतु परंतु क्या अपने को आत्मसमझ बाप को याद करना है बाबा की याद बिगर कुछ काम किया गोया बोलो बोलो गुलाब भई बाबा को याद बिगर कुछ काम किया गोया बाबा को यादी नहीं किया, यादी नहीं करते, मतलब ऑटोमेटिक उस समय पहले बाबा की याद आए, विछ काम शुरू किया, बाबा की याद में सदेव हर्षित रहना चीए, याद में रहने वाला सदेव रमनिक रहेगा, हर्षित मुक रहेगा, किसको बहुत खुशी से और रमनिक ता से समझाएंगे, याद वाले हर्षित, रमनिक, मीठा, किसको बहुत खुशी से और रमनिक ता से समझे, कोई भी ज्यान की चर्चा करो ना इतनी खुशी से वैसे करते ही है ज्यान आती ही वो खुशी आ जाती है समझाते समय बहुत थोड़े है यह आज तो बाबा ने कंप्रेन की यहां के लिए नहीं है कोई और भी बच्चे होंगे ब्राह्मन बचे कौन सी कंप्रेन होगी यादी नहीं करते है इसमें भी पास है जिनको सर्विस का शौक ही नहीं है बहुत थोड़े जिनको सर्विस का बहुत शौक है बहुत थोड़े है ऐसे कि सभी है सर्विस का तो बहुत शौक है सर्विस मिले तो चित्रों पर समझाना बहुत सहज है actually शौक से जो कारे करता है उसमें creativity होती है उसमें time भी निकल जाता है उसमें automatic वो उसमें excellence भी आ जाती है कोई शौक, hobby वाली चीज़े जो होती है वो हमारा business बन जा है जिनका भी ऐसा वोला style होता है वो business बहुत अच्छा प्रॉस्पर करता है तुबावा इसलिए कहते शौक से करो चित्रों पर समझाना बहुत सहज है यह है उचे ते उचा भगवान फिर उनकी रचना हम सब आत्माई भाई भाई प्रदर उड़े उन्होंने फादर उड़ कह दिया पहले शुबावा के चित्र पर समझाना है कि यह सब है आत्माई का बाप परम पिता परमात्मा निराकार हम आत्मा भी निराकार है ब्रकुटी के बीच में रहती है शुबावा भी स्टार है प्रन्तु स्टार की पूजा कैसे हो? इसलिए बड़ा बनाते हैं. कितनी अच्छी ये reason है सेवा की, कि सब को शरीर दिया, जितनों की भी पूजा की, खाली एक शुबाबा को शरीर ही नहीं दिया. मतलब ऐसा कुछ दिखा दिया. कभी सोचा क्या? कभी नहीं सोचा. नहीं, मतलब ये हाँ, तो शिवलिंग, फिर उनको इसलिए शंकर जी का connection कर दिया. फिर वो ये बोलते थे कि भई, लिंक क्यों बताया फिर? तो और किसको बताया है नहीं? लिंक, बिना शरीर का. किसी को भी नहीं बताया. पूरे देवी देवताओ के पूरे वोल्ड में. तो बाबा केते हैं, कि पहले शिवाबा स्टार है, पर उन्तु स्टार की पूजा कैसे हो? इसले बड़ा बनाते हैं. बाकि आत्मा कभी 84 लाग जनम नहीं लेती हैं. बाब समझाते हैं. आत्मा पहले अशरीरी आती है, फिर शरीर अरण कर पाड़ बजाती है. सतो प्रधान आत्मा पुनर जनम लेते लेते, आईरेनेज में आ जाती हैं. बाद में आने वाले तो 84 जनम नहीं लेंगे. सब तो 84 जनम ले नहीं सकते. आत्मा ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हैं. नाम, रूप, देश, काल, सब बदल जाता है. तो बचे ऐसे बाशन करना चाहिए. आत्मा के उपर? कहते हैं, कहते हैं, सेल्फ रियलाइजेशन. परन्तु कराए कौन? सेल्फ बोल दिया. चलता है ना ये वर्ड लौकिक दुनिया में. सेल्फ एम्पावर्मेंट, सेल्फ रियलाइजेशन. तो आप मतलब, whatever, मन, बुद्धी, या मन भी नहीं, शरीर, सेल्फ का मीनिंग भी नहीं पता. खुद, खुद. पैकेज है पूरा. तो कहते हैं, सेल्फ रियलाइजेशन. तो ये शरीरी हो गए ना फिर, बस. तो आत्मा सो परमात्मा कहना, ये कोई सेल्फ रियलाइजेशन हुआ क्या? देखो, वो बताते हैं ना, विवेकानन को बहुत ये हुआ, सेल्फ रियलाइजेशन. तो आत्मा, उसकी मिक्स हो गई है, जो भी ऐसे बताते हैं, इसको थोड़ी self-realization है मतलब normally self-realization मतलब के divine feeling लोगों को हुई है उसको बुलते है तो उन्तु कराए कौन ये तो नहीं knowledge है बाप जो ग्यान का सागर है ती पावने सर्व के सद्गती दाता है वही बैठ समझाते फिर उनकी खोब महिमा करो उनकी महिमा सुनी आत्मा का परीचे बताया कैसे कोर्स कराना है तो आत्मा का परीचे बताया आत्मा का चैप्टर सबको आना ची आत्मा परमात्मा एटलीस जिन सेवा का शौक है नहीं नहीं एक होता है वैसे पता है लेकिन एक सिक्वेंस कैसे होना ची आत्मा के, हां, मौक ड्रेन, अच्छा, मतलब, ट्रेनिंग, हां, पुर आत्मा का चैप्टर, पहले आत्मा है, उसका, पाथ स्टेप्स है, सिंपल, पहले आत्मा है, ये प्रूव करना है, क्योंकि लोगों को यही, फिर आत्मा कैसे, मन शरीर से अलग है, मन, बुद्धी, संसकार का कैसे पैकेज है, फिर तीन वो शक्तिया, फिर आत्मा का निवास्थान, और फिर आत्मा का स्वरूव, पाच चीज़े हैं, सिंपल, ये सीक्वेंस है, तो, नहीं, नहीं, आत्मा के सतोगुने, वो स्वरूव है, बिंदी तो वो रूप हो गया, और जग एक साथ लेते हैं, तो आत्मा सो परमात्मा कहना, ये वो चोटा बड़ा हो ना सके, परमपिता परमात्मा माना सुप्रीम सोल, सोल माना आत्मा, पुर्मात्मा तो परेते परे रहने वाला है वो पुनर जनम में नहीं आते हैं इसलिए उनको परम्तुता कहा जाता है इतनी छोटी आत्मा में पाट भरा हुआ है पतीत-पावन भी उनको ही कहते है उनका नाम हमेशा श्युभाबा है रुद्र बाबा ने पृतिमार में अनेक नाम रखे है उनको सभी याद करते हैं कि पृति पावन आकर पावन बनाओ तो जरूर आना पड़े ना वो आते तब है जब एक धरम की स्थापना करनी होती है अधी सनातन देवी देवता धरम अभी एक कल्यूक एर मनिश्य है सत्यूक में बहुत थोड़े मनिश्य होते गाया भी हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना शंकर द्वारा विनाष गीता द्वारा laughs ऐ आधी सनातन धरम की स्थापना होई थी सिर्फ उसमें भी भूलकर सिक्रिष्ण का नाम डाल दिया अब आप कहते हैं वह तो पुनर जनम में आने वाला है मैं तो पुनर जनम रही थो तो अब जज करो कि परमपिता परमात्मा निराकार शिव या सिक्रिष्ण गीता का भगवान कौन? भगवान तो एक कोई कहां जाता है फिर अगर इन बातों को कोई मानता नहीं है तो समझना चाहिए यह अपने धरम का नहीं है सत्यूग में आने वाला जट मानेगा और पुर्शार्ट करने लग पड़ेगा मूल बाती यह है वैसे यहां जो आये कोई बहस वाले निकले है क्या? मतलब बहस इन दे संस इजीली ग्यान को माना नहीं होगा वो भी है बहस वाले कोई नहीं है मैं तो बहुत बहस वाले थी इजीली ग्यान को एक्सेप्श नहीं किया था लेकिन वो जो एक होता है न आर्गूमेंट एक होता है समझने के लिए अपनी बाते जो भी हमने लॉजिक सुनी है या हमको लगता है उसको क्लियर करना वो डिफ्रेंस है दोनों में आर्गू वाले नहीं हाँ होई है न तो बाबा कहते है जो यहाँ सत्यूग में आने वाला जट मानेगा और पुर्शारत करने लग पड़ेगा मूल बाती यह है इसमें तुम्हारी विजय है परन्तु देही अभिमानी अवस्ता कहा है एक दो के नाम रूप में फस्ते है भक्ति मार में भी कहते थे परवाती पार ब्रह्म में रहने वाले परमात्मा की बाकि डर किसका बहुत हिम्मत चाहिए भाशन करने वाले को आत्मा का ज्यान बहुत मस्ती से देना चाहिए बड़ा मस्ती से दो ज्यान ठीक है है फिर परमात्मा किसको कहा जाता है इस पर भी समझाना चाहिए बाप की महिमा है प्रेम का सागर ग्यान का सागर वैसे बच्चों की भी महिमा है किसको गुसा करना माना किसको गुसा करना माना बड़ा अच्छी बात है यह स्टेट्मेंट भी अच्छा है लिखने जैसा है ल हम लोग नहीं उठा सकते बाबा कितना मीठा है बच्चे कोई काम में नटाते है नटना, मतलब मना करना तो क्या हो गए सेवा में मना करते हैं तो क्या कहेंगे अच्छा बचा नहीं है सेवा में मना किया तो नटवर नहीं बनेंगे, नटते हैं ना काम को, तो नटवर नहीं बनेंगे, कभी भी ना नहीं करो, सेवा में ठीक है, जन्यून परिस्थिती है, तो बताओ कि ये परिस्थिती है, लेकिन नॉट पॉसिबल, ये वाला अंसर अच्छा नहीं है, इसमें, मेसिज में भी कर देते ना, भी reason बताओ ना, कुछ ऐसा है तो मना करना मतलब क्या एक तो हम सेवा से आगे भी बोलने वाला फिर सोच के बोलेगा, या बड़े तो हमको फिर बोलते ही नहीं थे क्योंकि वापस मना करे इसका हिसाब किताब बनेगा इस तो बताओ ने तो विश्वास भी उठ जाता है जो मना करता है आप हाँ बोलो और उसके बाद बताओ कि ये ये परिस्थिती है इस कारण तो वो एक अलग है कि वो परिस्थिती के कारण बट नॉट पॉसिबल ये वर्ड बहुत रहोंगे बाबा कहते तो नटवर नहीं बनेंगे बहुत मीठा बनना है अच्छा मीठे मीठे सिके लदे बच्चो प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार गुड मॉनिंग रुआनी बाब की रुआनी बच्चों को नमस्ते रुआनी बच्चों की रुआनी बाब दादा को याद्या नमस्ते गुड मॉनिंग सुप्रिया वावा प्यारा वावा थेंक्यू वावा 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 अच्छे अपना आंसर बिला दे या भी मानी हाँ कॉश्चन था ग्यान की मस्ती के साथ साथ कौन सी चेकिंग करना बहुत ज़रूरी है अना सक्त रहना दे या भी मानी सेकंड पॉइंट हम कितनों की सेवा करते हैं ग्यान रमनिक्ता से समझाना वैसे है पॉइंट्स तो बहुत है मुरली में भी लेकिन इनों ले लिये बहुत कम है ऐसा तो एक तो हड़ी प्यारे ये चेक करो और कितना समय हम याद में रहते ये चेक करो तो ग्यान की मस्ती तो रहती है लेकिन चेक करो देही अभीमानी कितना बने है ग्यान तो बहुत सहज है लेकिन योग में माया विखन डालती है तो पहला था है देही अभीमानी कितने बने है ग्रहस्त विवार में अनासक्त हो रहना है सेकंड पॉइंट ऐसा नहों माया चुही अंदर यंदर काटती रहे और पता भी न पड़े अटैच डिटैच अटैच्मेंट नहीं अपनी नब्स आप ही देखते रहो अपनी नब्स आप ही देखते रहो की बाबा के साथ हमारा हड़ी प्यार है कितना समय हम याद में रहते हैं धारना के लिए सार है अपना बैग बैगेज सब ट्रांसफर कर बहुत खुशी और मस्ती में रहना है अपना बैग बैगेज सब ट्रांसफर कर बहुत खुशी और मस्ती में रहना है मम्मा बाबा समान तक्त नशीन बनना है जिगरी याद में रहना है जिगरी याद में रहना है जिगरी को बाबा ने दूसरा वर्ड क्या बोला था अड़ी दूसरा है किसी के डर से कभी पढ़ाई नहीं छोड़नी है याद से अपने करम बंदन हलके करने है कभी क्रोध में आकर याद से अपने करम बंदन हलके करने है कभी क्रोध में आकर लौ हाथ में नहीं उठाना है किसी सेवा में क्या नहीं करना है नटवर बनना है नटवर नहीं बनना नहीं है ना नहीं करना है दादी प्रकाश्मनी कहते थे एक साल के से भी ज़्यादा अगर करम बंदन होता है मतलब वो करम बंदन नहीं तुमारी योग की कमी है एक साल तक ठीक है करम बंदन दादी में शेकर बाद में फिर योग की प्रॉब्लम है वर्दान है, रोयल और सिंपल दोनों के बैलेंस से कारी करने वाले ब्रह्मा बाप समान भव जैसे ब्रह्मा बाप बहुत साधारन रहे, न बहुत उचा, न बहुत नीचा ब्रह्मानों का आदि से अब तक का नियम है कि न बिल्कुल साधा हो न बहुत रोयल हो बीच का होना चीए, अभी साधन बहुत है, साधन देने वाले भी है, फिर भी कोई भी कारे करो तो बीच का करो ऐसा कोई न कही कि यहां तो राजा ही ठाट हो गया, जितना सिंपल उतना रोयल, दोनों का बैलेंस, कितना बाबा, मतलब एक्यूरेट समझानी देता, ज्यादा तड़क बड़क भी नहीं हो, और अफ्कोर्स ऐसे भी नहीं हो, मतलब इसमें इतना सिंपल भी हो, रोयल दीव, यही है रोयल टीम में वो एक बेंचमार करना बहुत जरूरी है कि यह वाली चीज हाइफाई में होती है, यह रोयल, अभी रोयल्टी, रोयल्टी करते करते, वो बहुत कॉस्चली भी हो जाती है ना, स्लोगन है, दूसरों को देखने के बजाए स्वयम को देखो और याद रखो, जो करम हम करेंगे, हमें देख और करेंगे, अव्यक्ति साइलेंस, द्वारा डबल लाइट फरिष्टा स्तिती का अनुभाव करो, इस बार का अव्यक्ति शारे का हेडलाइन यह है, डबल लाइट फरिष्टा स्तिती, अभी आपकी आपकी सारी कारोबार स्रिष्ट संकल्प द्वारा इशारों से चलने चाहिए। ऐसे लाइट रूप में रहो जो व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ समय संकल्प चाहिए। वही संकल्प उठे जो होना है और जिसको करना है। उनकी बुद्धी में भी वही संकल पूठे कि यही करना है, तब यह साकार वतन भी सुक्ष्म वतन बनेगा, यह बहुत भी ब्यूटिफुल स्टाइल है, मैंनेजमेंट का, दादिया करती थी, मुईने बयन बताती है कि जानके दादी को कुछ बोलना है कि मुझे संकल पाया, लेकिन मैं 24 घंटे बाद बोलूँगी आपको, तब तक योग का दान देती थी उसको, फिर अगले दिन जब बोलती थी, मैं भी ऐसी सोच रहे थी, इसको कहते है कारोबार चलाना, कि इदर संकल पुठा, दादी प्रकाश्मनी का स्टाइल कैसे होता था, कि संकल पुठा, मुरली के बाद बोलती थी दादी, अच्छा एक संकल पाया सुनाओ सबको सुनाओ दादी को एक संकल पाया सुनाओ ये ना जमीन है ना ये लेनी का सोच रही दादी ले तो वो गोपाल भाई जो महां का पुरा दूद सबजियों का देखता है उसका गाउवाजों से डिलिंग बहुत होती है तो किसी गाउवाले नहीं कहा कि मेरी दो एकर जमीन पढ़ी है तो आपको दो रुपे में देता है ले लिया और दादी को दादी को पूछा और दादी ने पहले दिन सुनाए संकल पाया इसको कहते कारोबार चलाना अव्यक्ति कारोबार तो मेरा संकल प्चले और उसका भी मैच बहस और ये ये कारोबार नहीं होता है ये तो करम बंदन बढ़ते जाते ये वाला स्टाइल चले ठीक है अच्छा जी आज से अभी हमारा मंडे तीन स्वरूप निराकारी उसमें भी पाच पाच दिन डिवाइड करेंगे आत्मिक वरत्ती और लास्ट के फाइडेस अर्शरिरी अवस्ति तो ये वाला पुर्शारत करेंगे भी योग करेंगे नहीं वो आठ्रा तारीक तक तो योग करना है इसलिए तो सी बीए